Big boss तेरह के Hindustani Bhau याद है आपको? उनकी एक ऐसी कौन सी आदत थी जो उनको सबसे अलग बनाती थी घर में और जो बहुत बड़ी लाफिंग स्टॉक बन जाती थी, याद है कि नहीं है? चलिए हम बता देते हैं इस वीडियो में क्या थी उनकी वो आदत और इस घर में क्यों हम आपको वो बता रहे हैं वो आदत, क्यों ये जिक्र हो रहा है इस घर में, वो भी बता देते हैं। Hello, this is Lisa Gangwani और यहाँ पर हम Hindustani Bhau की Fart की आदत की बात कर रहे हैं। जी हाँ, जिस तरीके से Hindustani Bhau कहीं भी बैठ के चालू हो जाते थे और पूरे घर वालों का माहौल खराब कर देते थे, वही चीज इस कल हमको कल के एपिसोड देखते हुए याद आ गई, क्योंकि कल के एपिसोड में इस चीज का जिक्र हुआ है और जिक्र करने वाले हैं Rahul वैद्य। जी हाँ, Rahul पूछ रहे हैं Nikki से, Nikki do you fart? अब यहाँ पर Nikki अजीब सा लुक देते हुए Rahul से पूछ रहे हैं, ये क्यों पूछ रहे हो? तो Rahul बोलते हैं, Nikki बताइए तो इस क्वेश्चन का आंसर पहले। फिर Nikki बोलती है obviously everyone does that, क्योंकि ये नेचुरल है। लेकिन यहाँ पर Rahul सिर्फ इतने तक नहीं रुकते हैं, Rahul पूछ लेते हैं कि किस तरह की Fart करती है आप। जी हाँ, यही क्वेश्चन Rahul Nikki से पूछते हुए नजर आते हैं कि किस तरह की आप करती हैं, साउंड वाली या बिना साउंड वाली, और उसको इनैक्ट करके भी दिखा रहे होते हैं। तो इस चीज से, इस इंस्टेंस से हमको बिल्कुल Hindustani Bhau की याद आ जाती है कि किस तरीके से वो जहां बैठते थे वहां पर खुशबुएं फैला देते थे और सारे कंटेस्टेंट उनसे दूर भागते हुए नजर आते थे। तो भाई ये तरह, इस तरह की कॉन्वर्सेशन पहली बार Bigg Boss 14 में सुनाई दी है और Bigg Boss 14 में ज्यादातर लड़ाइयां ही सुनाई देती है, मजाक मस्ती कम होती है। तो हमको लगा कल थोड़ा सा मजाक मस्ती हो सकती है, लेकिन ये कॉन्वर्सेशन भी यहीं पर बस इतने ही दो लफ्जों में, दो लाइनों में एंड हो गई। लेकिन कम से कम कुछ अलग मुद्दा तो उठा घर के अंदर लड़ाई के अलावा। आप क्या कहना चाहेंगे इस पूरी कॉन्वर्सेशन के बारे में, लिखकर बता दीजिए हमें कमेंट सेक्शन में। साथ ही हमारा चैनल देखते रहिए क्योंकि ऐसी खबरें हम आप तक एक्सक्लूसिवली पहुंचाते रहेंगे।